इकतीस अक्टूबर मंगलवार को हुए वर्ल्ड कप के इकतीसवें मैच में पाकिस्तान ने बांग्लादेश पर आसानी से जीत दर्ज किया। पाकिस्तान के लिए यह जीत लगातार चार हार के बाद आई। बांग्लादेश और पाकिस्तान का यह मैच कोलकाता के ईडन गार्डन स्टेडियम में खेला गया, जिसमें बांग्लादेश ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग करने का फैसला किया। पहले बैटिंग करते हुए बांग्लादेश टीम ने तेईस रन पर अपने तीन विकेट खो दिए। तंजीद हसन ज़ीरो रन और सेंटो चार रन बनाकर शाहीन अफरीदी का शिकार बने। वहीं मुशफिकर रहीम पाँच रन बनाकर हरीस रऊफ की बॉल पर आउट हो गए। तीन विकेट के बाद ओपनर लिटन दास और महमूदुल्लाह ने संभल कर बैटिंग की और 20 ओवरों में टीम का स्कोर 100 रनों के पार लगा दिया। इक्कीसवें ओवर में लिटन दास 45 रन बनाकर इफ्तिकार की बॉल पर आउट हो गए, जिसके बाद अर्धशतक की पारी खेलकर महमूदुल्लाह भी शाहीन अफरीदी का तीसरा शिकार बने। महमूदुल्लाह के विकेट के बाद साकिब के तिरालीस रन, मेहंदी मिराज के 25 रनों के सहारे बांग्लादेश टीम 45 ओवरों में 10 विकेट खोकर 204 रन ही बना सकी। पाकिस्तान की ओर से शाहीन अफरीदी ने तीन विकेट, वसीम जूनियर ने तीन विकेट, हरीस रऊफ ने दो विकेट और इफ्तिकार व उसामा मीर ने एक एक विकेट लिया। 205 रनों का लक्ष्य पाकिस्तान टीम ने आसानी से प्राप्त कर लिया। पाकिस्तान टीम में वापसी कर रहे फ़खर ज़मान और अब्दुल्ला शफीक ने अच्छी ओपनिंग साझेदारी की। दोनों ने पहले विकेट के लिए 21 ओवरों में 128 रन की साझेदारी की। दोनों ने अर्धशतक भी जमाया। शतकीय साझेदारी के बाद अब्दुल्ला शफीक अड़सठ रन बनाकर हसन का शिकार बने, जिसके बाद बाबर आजम नौ रन और फ़खर जमान इक्यासी रन बनाकर दोनों ही मेहंदी मिराज हसन की बॉल पर आउट हो गए। तीन विकेट के बाद मोहम्मद रिजवान के नाबाद 26 रन और इफ्तिकार के नाबाद 17 रन से पाकिस्तान टीम ने सात विकेटों से मैच को जीत लिया। पाकिस्तान टीम की यह जीत लगातार चार हार के बाद आई है। जीत से पाकिस्तान टीम ने थोड़ी राहत की सांस ली होगी। काफ़ी मैच के बाद वापसी कर रहे फ़खर जमान, जिन्होंने अच्छी बैटिंग करते हुए इक्यासी रन बनाए, उन्हें मैन ऑफ the match दिया गया। यह वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे वर्ल्ड कप के आगे के अपडेट आपको मिलते रहें। धन्यवाद।